धाकड़ खबर बेखौफ।
अध्यक्ष जी, ये सूचना हम सब ने कल की हुई घटना जिसमें आपके आदेशानुसार अठारहवीं विधानसभा का द्वितीय सत्र उत्तर प्रदेश में आहूत था, उस सत्र में हम सब भाग लेने के लिए कल विधानमंडल दल की बैठक जो समाजवादी पार्टी के कार्यालय में आहूत थी सुबह नौ बजे, उस बैठक में हम लोगों ने अपने पार्टी के विधानमंडल दल की बैठक में हिस्सा लिया और बैठक के बाद हम लोग अपने पूर्व कार्यक्रम के अनुसार हम लोग पैदल शांति से सभी माननीय विधानसभा के सदस्य उस बैठक के लिए हम लोग अपने पार्टी गेट से बाहर को निकल रहे थे।
पटेल का नाम बोला।
जब हम लोग अपने पार्टी के गेट से हम सभी माननीय सदस्यगण पूरी शांति व्यवस्था को बनाए होते रखते हुए विधान भवन के आहूत सत्र में भाग लेने आ रहे थे, ठीक उसी समय हम लोगों ने देखा कि सड़क पर एक भारी पुलिस बल लगाकर लगभग तीन चार सौ constables, inspectors, C O, A C P, assistant police commissioner, भारी मात्रा में पुलिस बल, तमाम पुलिस की गाड़ियां, उन्होंने बैरिकेडिंग लगा करके रास्ते को अवरुद्ध कर रखा है। हम और हमारे सभी माननीय सदस्य जो नेता प्रतिपक्ष के नेतृत्व में इस सत्र के का जो आह्वान हुआ था उसमें भाग लेने आ रहे थे, वहां पर उपस्थित पुलिस अधिकारी, कई अन्य पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों ने हम लोगों को रोका। हम लोगों ने उन्हें अपना विधानसभा से प्राप्त उनको परिचय पत्र भी दिखाया और ये उनको बताया कि हमारा परिचय पत्र है, हम लोग चुने हुए विधायक हैं और सत्र की कार्रवाई में भाग लेने के लिए जा रहे हैं।
I have asked you to speak on twenty second.
लेकिन माननीय अध्यक्ष जी, हमें लगता है कि शायद लोकतंत्र में कभी ऐसा हुआ हो कि जब निर्वाचित विधायक और खास तौर उस समय जब उत्तर प्रदेश की विधानसभा का सत्र आहूत हो, उस सत्र में भाग लेने के लिए विधायक जा रहे हों, उसके बाद भी हमारे परिचय पत्र को दिखाने के बाद भी पुलिस अधिकारियों ने हम लोगों को जबरन रोक दिया और उन्होंने कहा कि आपके पास परिचय पत्र होगा, आप विधायक होंगे, मैं नहीं जानता, लेकिन हम आपको विधानसभा की कार्रवाई में नहीं जाने देंगे।
जी प्रदीप जी, देखते नहीं हो हमारे मैसेजेस? मेरा ये जो पटल पर रखने हैं आपको तो पढ़ना पड़ेगा।
मैं समझता हूं कि माननीय अध्यक्ष जी, जो ये कार्रवाई पुलिस द्वारा बलपूर्वक विधायकों को विधानसभा की कार्रवाई और सत्र में भाग न लेने देने के लिए की गई है, ये जहां लोकतंत्र की हत्या है, वहीं कहीं न कहीं सभी सम्मानित माननीय सदस्यों के विशेषाधिकार का हनन भी किया गया है। इसलिए इस सदन से और माननीय अध्यक्ष जी से हमारा आग्रह है और विनती है कि जिस तरह सत्र में आते हुए हम विधायकों को अपना परिचय पत्र दिखाने के बाद भी जबरन रोका गया है, इसको संज्ञान में लेकर के विशेषाधिकार के हनन और अवमानना के अंतर्गत कार्रवाई और निर्देश देने की कृपा करें। हम निवेदन करेंगे हमारे लालजी वर्मा जी भी इसमें कुछ जोड़ें।
नहीं, अब एक आदमी बोल रहे हैं, मैं पहले आपसे बोला था बोलने के लिए। बात देखिए, आपका ग्राह्यता के ऊपर सुनना था, मैंने सुन लिया।
मान्यवर ये बहुत महत्वपूर्ण मान्यवर ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है।
ये महत्वपूर्ण बात है तो उन्होंने महत्वपूर्ण ही कही है कि वो अनइम्पोर्टेंट बात तो कही नहीं उन्होंने।
मान्यवर सुन सुन ले, मान्यवर आप सुन तो लें कृपा करके, बहुत ही महत्वपूर्ण है और लोकतंत्र के व्यवस्था में मान्यवर इस तरह से माननीय सदस्यों को सदन में आने से रोकना, मान्यवर अगर ये पुलिस अधिकारी थे पीयूष मोडिया जी, उनसे हम लोगों ने कहा कि हमारा परिचय पत्र देखकर आप हमें बजाने दें, हमें सदन में इम्पोर्टेंट विषय है उस पर सम्मिलित होने का काम करना है।
कही है, कही है।
लोकतंत्र में और संविधान के अनुसार भी हमें विधानसभा में आने से रोकने का कोई उपबंध नहीं है कि हमें रोका जा सकता है। मान्यवर इस स्थिति में हमें विधानसभा से अपनी बात कहने में, अपना पक्ष रखने में रोकने का काम किया गया।
मैं इस हाई कोर्ट में चला गया था सर पिता विनोद शंकर अवस्थी।
निश्चित रूप से ये जहां औचित्य का विषय तो है ही है, दूसरी तरफ मान्यवर ये सदन की अवमानना भी है।
वही से।
जो हमारे विशेषाधिकार का अवसर मिला हुआ है उस अधिकार का हनन है। इसलिए मैं आपके माध्यम से आपसे चाहता हूं कि जैसे वो अभी माननीय संसदीय कार्य मंत्री खड़े हो सकते हैं कि आपका ये पैदल आ रहे थे, आप क्यों आ रहे थे पैदल, तो हमारा ये अधिकार है कि हम पैदल भी चलें, साइकिल से चलें, हम गाड़ी से चलें। मान्यवर हम देखते थे कि उन्नीस सौ अस्सी तक के सारे विधायक पैदल आते थे, सारे के सारे विधायक पैदल आते थे सदन में। उन्नीस सौ पचासी में नब्बे परसेंट विधायक पैदल आते थे सदन में। अगर हम पैदल आ रहे थे तो कहाँ से लोकतंत्र की अवमानना है या कहाँ से कानून व्यवस्था का उल्लंघन करने का प्रश्न उठता है। मान्यवर ऐसी स्थिति में हमारा परिचय पत्र देखकर हमें अंदर बाहर आने देना चाहिए था, लेकिन परिचय पत्र होने के बावजूद भी सदन में न आने देना निश्चित रूप से औचित्य का भी विषय बनता है, अवमानना का भी विषय बनता है। इसलिए मान्यवर मैं आप जैसे विद्वान अध्यक्ष से ये अपेक्षा करता हूं कि आप इसी सदन में उस अधिकारी को जिन्होंने हम लोगों को रोका, जबरन रोका, उनको श्री पीयूष मोडिया के नेतृत्व में जो पुलिस बल थे उनके उनको बुलाकर और उनका गवाह के रूप में, उनको साक्ष्य के रूप में ये सब सदन में एक अदालत के रूप में परिवर्तित करके बुलाने का काम करें, जिससे कभी भी किसी विधायक को फिर कोई रोकने की हिम्मत न कर सके। मान्यवर, एक सौ दस विधायकों के एक सौ पंद्रह विधायकों को रोक लेना निश्चित रूप से औचित्य का भी विषय है और अवमानना का भी विषय है। इसलिए मैं चाहूंगा कि इस पर आप व्यवस्था देने की कृपा करें।
माननीय मंत्री, माननीय मंत्री जी, माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी।
माननीय अध्यक्ष जी, इस सदन की पहली मान्यता तो यह है कि सदन में जो भी माननीय सदस्य बोलेंगे वो सच बोलेंगे, और मैं समझता हूं कि जो कुछ भी हमारे दोनों माननीय सदस्यों ने कहा वो सत्य से बहुत परे है। मान्यवर, किसी भी किसी भी माननीय सदस्य को विधानसभा में आने से रोका नहीं गया। अब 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 मैं तो अब अब जब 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 आप
क्या हुआ हाथ में लिए थे, हमें इसको देखकर आने देना चाहिए था आपको।
जब आप
मान्यवर, आपके पास फोर्स थी, अगर आप सक्षम नहीं हैं।
अरे जवाब आ जाए ना माननीय, अरे माननीय मंत्री जी खड़े हैं, बात तो आ जाए पूरी। अरे पूरी बात सुन लीजिए। अरे यहाँ तो आप आपके पास है तभी तो अंदर हो। अरे यहाँ आपके पास, यहाँ मत दिखाओ, यहाँ है इसीलिए अंदर हो, इसीलिए अंदर बैठे हो। माननीय मंत्री जी आए ऐसे नहीं, माननीय राकेश जी आप बैठिए, बात बात सुन लीजिए।
माननीय अध्यक्ष जी माननीय अध्यक्ष जी हमने तो बे, बे, बिना व्यवधान के सुना इनको।
अरे पूरी बात सुन लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए, बैठिए प्लीज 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 बैठिए, प्लीज बैठिए। माननीय मंत्री जी, मान माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी, माननीय संसदीय कार्य मंत्री।
माननीय अध्यक्ष जी,
अरे वो जब बोलेंगे उन्हीं को देखूंगा ना, हैं?
माननीय
अरे जवाब तो आ जाए।
माननीय अध्यक्ष जी, आपको अपनी पार्टी कार्यालय में मीटिंग करें, कहीं जाएं आएं, इसके ऊपर न तो कोई प्रतिबंध था न है और न ही कल भी था। हुआ क्या मान्यवर, अब पूरी बात सुन लें। जब आप हाई कोर्ट के भी मान्यवर आदेश हैं कि स्कूल हो, अस्पताल हो, हाई सिक्योरिटी जोन हो, उसमें कम से कम इस प्रकार की व्यवस्था नहीं होनी चाहिए कि जो बिना अनुमति के कोई जुलूस निकाले। मान्यवर, ये ये बात सिर्फ बात
अरे जवाब आ जाए माननीय मनोज जी, जवाब आया फिर बोले, जवाब आ जाए, वही जवाब आ जाए।
अरे नहीं, ज, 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 जवाब पहले आ जाए उसके बाद, जवाब पहले आ जाए उसके बाद पूछे। इसे माननीय जो भी समाजवादी पार्टी के सदस्य विधायक इकट्ठा हुए, उसमें से तीन विधायक विधान परिषद में आए, उनको आराम से आने दिया गया। जिन लोगों ने अकेले अकेले आने के कहा उनको आने दिया गया, किसी प्रकार कोई रुकावट नहीं थी, न गेट में थी, न गेट में थी और न यहां थी मान्यवर। लेकिन क्या हुआ कि अगर कोई कोई जुलूस निकालना हो तो प्रॉपरली मान्यवर उसमें अनुमति लेना चाहिए, उस हाई सिक्योरिटी जोन है वो, और आखिरकार कैसे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करेंगे। और पीछे ये व्यवस्था रह चुकी है कि जो बिना अनुमति के जुलूस निकाला गया तो पता चला कहीं इनके साथ बहुत से ऐसे असामाजिक तत्व आ जाते हैं भीड़ में, और भीड़ में असामाजिक तत्व अपना फायदा उठाते हैं, और उस, उसमें एक बार जीप ठोक दी गई थी।
अरे मनोज जी पूरी बात तो आ जाए। अरे आपको नहीं कह रहा हूं, क्या ना साथ में नहीं आप, नहीं नहीं ये गलत बात है, ये उन्होंने ऐसा नहीं कहा, उन्होंने ऐसा नहीं कहा, वो ऐसा नहीं कहा उन्होंने, उनके साथ साथ उनका उस भीड़ में कुछ लोग आ जाते, आपको आपको सामाजिक नहीं कहा,
बहुत से लोग ऐसे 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 मेरा मेरा सिर्फ यह कहना था कि अगर इनको पैदल मार्च करना था, इसमें किसी को आपत्ति नहीं है, आप कल से पैदल मार्च करो, लेकिन जो हाई सिक्योरिटी जोन है उसमें प्रॉपरली इन्फॉर्म करके अगर अनुमति ले लेते तो हम समझते थे कि उसमें कोई गलत नहीं होता।
नहीं नहीं ऐसा कहा भी नहीं।
और किसी वो उसमें ऐसे असामाजिक तत्व शामिल हो जाते हैं कि जो किसी न किसी प्रकार से कोई न कोई घटना करते हैं।
आपको नहीं कह रहे, आप क्यों अपने आप को कह रहे हैं, वो आपको नहीं कह रहे, कह रहे कुछ लोग शामिल हो जाते हैं।
तो भीड़ में विधायकों के साथ भीड़ में
अरे यार उन्होंने नहीं कहा जबरदस्ती, ऐसा नहीं कहा माननीय मंत्री
विधायकों के साथ भीड़ में बाकी लोग भी थे, काफी लोग थे, और वो लोग उनसे ये कहा गया कि आप इस हाई सिक्योरिटी जोन से छोड़ के उन्हें वैकल्पिक रास्ता बताया गया, लेकिन वैकल्पिक रास्ता बताने पर ये आप लोग वो हो गए और वहीं पर धरने बैठ गए।
भाई।
ये हुआ मान्यवर, इसमें किसी प्रकार से रोका नहीं गया। अगर रोका जाता, लोक दल के विधायक आए नहीं आए, लोक लोक दल तो इनके सहयोगी है, लोक दल के विधायक सहयोगी है, किसको रोका गया? ये तो ये अपना इनका पॉलिटिकल एजेंडा था कि हम जुलूस निकाल के आए, हमें उसमें कोई आपत्ति नहीं, आप आप विधायक हैं, विधायक आइए। यहाँ गेट पर किसी ने कोई नहीं, किसी ने नहीं रोका। विधान परिषद में तीनों सदस्य ने पार्टिसिपेट किया, मन भर आप अटेंडेंस मंगवा के दिखवा लें। लेकिन ये तो ये तो इन्हें इनका पॉलिटिकल एजेंडा था कि हम रोके जाएं क्योंकि हमने अनुमति नहीं ली। अगर अगर आप अनुमति ले लेते तो क्यों रोकते? अगर आपने जुलूस निकालने की अनुमति ले लें, आप अनुमति निकालने ले लें, तो अपने आप को अनुमति मिलेगी, आपको पुलिस देगी आपको अनुमति। लेकिन लेकिन विधायक को कहीं भी विधायक का ये अधिकार है,
अरे सुन तो लीजिए, अरे पूरी बात खत्म हो जाने दीजिए, पूरी बात खत्म।
विधायक को न रोका गया, सुनिए, विधायक को न रोका गया, न रोका जाना है आज भी और न रोका जाएगा कल भी। इसलिए हम आपको ये कहना कहना चाहते हैं कि इनसे वैकल्पिक रास्ता सुझाया गया कि इस रास्ते से नहीं, इस रास्ते से चले जाएं, तो भी ये नहीं, ये तैयार नहीं हुए, भाई धरने बैठ गए। इसलिए मान्यवर ये तीन सौ में बनता नहीं है, ये औचित्य का प्रश्न बनता नहीं, इसको अग्राह्य करने की कृपा करें।
मैंने
एक निवेदन सुन लीजिए, एक मिनट वर्मा जी।
एक।
माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी ने कहा हम सबके बहुत वरिष्ठ हैं, हम लोग इनसे सीखने का भी प्रयास करते हैं, ये कहने में हमें कोई गुरेज नहीं है। लेकिन जो घटना घटी है, एक दिन पहले लखनऊ कमिश्नरी से पुलिस के सबसे वरिष्ठ अधिकारियों ने आकर के नेता प्रतिपक्ष से बाकायदा इस रूट यात्रा के लिए उन्होंने डिस्कस किया और ये तय हुआ, उनकी स्वीकृति हुई कि ठीक है सर, आप लोग जो है नौ दस बजे की जगह नौ पैंतालीस निकल लीजिएगा और दस पंद्रह तक आप विधानसभा के हाउस में आप आ जाइएगा। ये स्वीकृति हुई बाकायदा। माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी, सवाल हमने पहले भी कहा कि न सत्ता और पक्ष का नहीं है, सवाल विधायिका का है। यही हाउस था, दो हज़ार बारह की सरकार थी, हम लोग भी मंत्री थे सरकार में। भारतीय जनता पार्टी के एक सदस्य बहन के साथ जौनपुर के एक इंस्पेक्टर ने अवमानना की कार, अवमानना का कार्य किया था, अपमान किया था। माननीय स्पीकर साहब, पूर्व स्पीकर साहब उसमें विधानसभा के अध्यक्ष थे और आप तब भी भाजपा के वरिष्ठ नेता हुआ करते थे दल के। यहाँ सवाल उठा था और माननीय अध्यक्ष जी ने निर्णय दिया था, उस इंस्पेक्टर के खिलाफ निर्णय दिया था और कहा था कि उस इंस्पेक्टर के खिलाफ चौबीस घंटे के अंदर कार्रवाई होनी चाहिए। ये यहाँ के मिनट्स में लिखा हुआ है। लेकिन जिस तरीके से माननीय हमारी सदस्य बहनों के साथ कल जो जिस तरीके से पुलिस ने हाथापाई किया, जिस तरीके से रोका, हम लोग कार्ड दिखा रहे थे कि केवल विधायकों को जाने दीजिए। आपने कह दिया हम लोग असामाजिक हैं, हम भी आपके सदन के सदस्य हैं, हम असामाजिक कैसे हो सकते हैं, हम असामाजिक कैसे हो सकते हैं?
नहीं नहीं असामाजिक कहा भी नहीं, नहीं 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 कहा, नहीं कहा।
और और इसलिए इसलिए मैं विनती के साथ, निवेदन के साथ विधानसभा अध्यक्ष जी से भी कहना चाहता हूं, संसदीय कार्य मंत्री जी से भी निवेदन करना चाहता हूं, ये सवाल केवल समाजवादी पार्टी के सदस्यों के लिए नहीं है, ये सवाल इस हाउस के सभी माननीय सदस्यों के लिए है।
उन्होंने कहा भीड़ में कुछ असामाजिक तत्व लोग आ जाते हैं, नहीं कहा ऐसा कुछ नहीं, किसी भी सदस्य के लिए ऐसा नहीं कहा।
कहीं ना कहीं सदस्यों के साथ जो अवमानना हुई है, हाउस में आने के लिए रोका गया है, तो जैसा माननीय लालजी वर्मा जी ने कहा है, उस पर कम से कम उस अधिकारी को यहाँ पर तलब करना चाहिए, ये पूछा जाना चाहिए, ये पूछा जाना चाहिए कि किस तरीके से,
चौदह तारीख वाले भी तो बताओ।
ये औचित्य में नहीं आएगा, उसमें दीजिए,
किन अधिकारों के तहत, किसके आदेश पर उसने विधायकों को आने का से रोका है।
सुसंगत नियमों के अंतर्गत दीजिए ना ये बात, उसमें दीजिए ना, अवमानना वाले में इसमें करो।
और इसलिए मैं चाहूंगा कि माननीय अध्यक्ष जी, आपका संरक्षण चाहिए।
मैंने माननीय मनोज पांडे जी को सुना, माननीय लालजी वर्मा जी को सुना, माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी को सुना।
ये सवाल पूरे सदन का है और अगर ये नहीं होता तो हम लोग बिल में आएंगे।
यह औचित्य में नहीं आता, इसलिए मैं इसको अग्राह्य करता हूं।
नहीं, आइए बिल में आइए।
ये सरकार नहीं चलेगी,
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी,
झूठी सरकार नहीं चलेगी,
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।